हालो वच्चो आज कलोक का दूसरा कलास है ध्यान से देखेंगे कौन ग्यात करने के लिए सिखाएंगे जैसा कि आप देख रहे हैं घरी में 12 घंटे होते हैं गरी में 12 घंटे होते हैं और घंटा सीक जो है एक रौंड मारने में एक रौंड मारने में एक रौंड चलने में 12 घंटे समय लगता है और आवर हैंड पॉइंट घंटा सीक लिए एक रौंड बड़ावर 12 घंटे घंटा सी एक रौंड मारने में 12 घंटे समय लगता है बड़ावर 307 घंटा तो एक घंटा बड़ावर 307 बड़े बार यानि 30 घंटा मान यहां कितना निकल गया है 30 घंटा तो ध्यान देंगे एक घंटा बड़ावर 60 मिनट बड़ावर 30 दिगरी तो वन मिनट बड़ावर 30 बड़ा 60 यानि हाफ डिगरी घंटा सुई एक मिनट में हाफ डिगरी से बढ़ती है अब आगे दिखेंगे और मिनट हैंड पॉइंट मिनट के सुई के लिए एक राउंड बड़ावर एक घंटा ध्यान देंगे जैसे अभी बारा बजे है जब बारा बजता है घंटा मिनट दोनों सुई जो है बारा फोती है अज जैसे एक बजेगा जैसे एक बजेगा तब क्या होगा एक बजने पर क्या होगा ध्यान दिजिए घंटा सुई एक पर आजाएगी और मिनट सुई बारा से पुनह बारा पर जैसे एक बजेगा तो घंटा सुई एक पर आएगी मिनट सुई बारा से बारा पर यानि घंटा सुई एक रौन मारने में बारा घंटे समय लेता है मिनट सुई एक रौन मारने में क्ये घंटा समय लेता है तो एक रोन बरावर एक घंटा बरावर तिनसो साथ दिगरी यानि एक घंटा में ही मिन शी तिनसो साथ दिगरी से आगे बर गया। एक घंटा बराबर 60 मिनट बराबर 360 डिगरी, वन मिनट बराबर 360 बटे, 60 यानि 6 डिगरी, ध्यान देंगे बचे, घंटाक सुई एक मिनट में 5 डिगरी से आगे बढ़ती है, जैसा कि आप देख रहे हैं, घंटाक सुई एक मिनट में 5 डिगरी से आगे बढ़ती है, और मिनट सुई एक मिनट में 6 डिगरी से आगे बढ़ती है, इस प्रकार, इस प्रकार, एक मिनट में दोनों सुईयों के बीच, काग्याप बराबर, घंटा सुई एक मिनट में 5 डिगरी से बढ़ती है, मिनट सुई एक मिनट में 6 डिगरी से बढ़ती है, सारे 5 डिगरी, पंदरा नंबर कोशन कह रहा है, एक घरी ने मद्ध रातरी ठीक 12 बजे से चलना शुरू किया, तो 4 एम पर घंटे सुई, द्वरा कितने अंस का कोन बना, मद्ध रातरी ठीक 12 बजे से सुबह 4 बजे 4 घंटे हो गए, तो ध्यान देंगे बच्चे, एक घंटा बराबर घंटे सुई के लिए 30 डिगरी, तो 4 घंटे बराबर, 30 गुना 4, 120 डिगरी, यानि 120 डिगरी कोन बनेगा, एक सटी घरी सुबह 8 बजे का समय, एक सटी घरी पर सुबह 8 बजे क समय नजर आता है, दोफर को जब 2 बजे क समय नजर आएगा, तो घंटे सुई कितनी दिगरी घुम चुकी होगी, सुबह 8 बजे से दोफर 2 बजे 6 घंटे हो गाए, एक घंटा बराबर 30 डिगरी, 6 घंटे बराबर 30 गुना 6, यानि 180 डिगरी, 17 नमबर देख रहे हैं, एक घरी मध्यान को सुरू होती है, 5 बजे कर 10 मिनट पर, घंटे की सुई कितनी पर घुमती है, यानि 5 बजे कर 10 मिनट पर, मध्यान मतलब ठीक बारबर बजे सुरू होती है, 5 बजे कर 10 मिनट पर, 5 घंटे 10 मिनट हो गए, पांच घंटे दस मिनट मतलब ठीक बारा बजे से पांच बज को दस मिनट पर पांच घंटे दस मिनट हो गए सुनिए घंटा सुई के लिए एक घंटा बराबर 30 दिगरी पांच घंटे बराबर 1500 दिगरी घंटा सुई के लिए एक मिनट बरावा हाफ डिगरी दस मिनट बरावा पॉंस दिगरी टोटल हो गए एक सो पॉच पन डिगरी यानि घंटा की सुई कितनी पर घुमती है तो एक सो पश पन डिगरी पर घुमती है मद्ध्यान मतलब ठीक 12 बजे से पॉंच बज़ कर 10 मिनट पर घंटा सुई कितनी पर घुमती है 155 डिगरी पर घुमती है ध्यान देंगे अगला सवाल एक घरी ने दोफर 12 बज़े से चलना शुरू किया तो 3 बज़ कर 45 मिनट पर 3 45 पीम पर घंटे सुई द्वारा कितने अंस्टा कोन बना तीन घंटे 45 मिनट हो गए एक घंटा पर अब 30 डिगरी तीन घंटे पर अब 90 डिगरी हो गिया अपलास घंटा सुगल एक मिनट पर अब हाप डिगरी 45 मिनट पर अब हो जाएगा सरेबाइस हो जाएगा तो 90 पलस सारेबाइस 90 पलस सारेबाइस एक सो सारे बारे डिगरी होगा एक घरी चार बजे समय दर्शा रही है के बल घंटा सुगल के 90 डिगरी घुमने के बाद क्या समय होगा जैसा कि आप जान रहे हैं एक घंटा पर अब 30 डिगरी यानि 30 डिगरी बराबर एक घंटा तो 90 डिगरी बराबर तीन घंटे घंटे सुग तीन घंटे घुमनेंगे चार बजे हैं उसमें तीन घंटे जोर दीजिए साथ बजेगा साथ बजेगा ध्यान देंगे बीस नंबर देखिए साथ बज के 30 मिठ हुआ घरी में घंटे सुग तीन गुमती है यनि 30 डिगरी बराबर यह घंटा 135 जिगरी बराबर सारे चार घंटी तो सारे चार घंटे जोड़ देते हैं बारा बज़े गा अगला सवाल तीन बज़े हैं घंटे से 135 जिगरी से घंटी है ध्यान देंगे 135 जिगरी में सारे चार घंटे घंटे से घंटे से घंटे हैं यहां भी सारे चार जोड़िए सारे साथ बज़ेगा सारे साथ बज़ेगा ध्यान देंगे दोस बज़ कर तीस मिनट पर घंटे से मिनट की सुयों की बीच का कौन क्या होगा स्रीक अपलाय करने से पहले अच्छी तरह समझ लिजीए अच्छी तरह समझ लिजीए ज्यादा बेहतर रहेगा तो ध्यान देंगे दो सबस के 30 मिट हुए हैं भाई गहन टाक सुई जो है दस से ग्यारे की बीच होगी अब मिनट सुई छे पर तो ध्यान देंगे ये बीच का हो जाता मिनमम इधर आइधर हो जाएगा मैक्सिमम मिनमम घंटा मिनट सुई की बीच कितने कॉलम है एक, दो, तीन, चार आधा सारे चार है घंटे मिनट सुई की बीच सारे चार कॉलम है यहाँ आधा कॉलम है के बल आधा कॉलम तो सारे 4 कोलम तो ध्यान देंगे सारे 4 कोलम 1 कोलम बराव 30 दिगरी तो 4 कोलम बराव 120 आधा बराव 15 यानि मिनमम हो गया 135 मैसिमम कैसे लेंगे 360 में 135 घटा देंगे 225 दिगरी हो जाएगा मैसिमम तो किस पस्थिते में क्या करना है आईए देखते हैं नोट में देखिए सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले ध्यान देखिए बच्चे सबसे पहले मिनमम को मिनमम मतलब मिनमम मतलब क्या होता है जान लिजिए मिनमम किसको कहेंगे लेज देने सबसे दिगरी को कांसिडर करें यदि आप्शन में मिनमम नहीं रहे तो मेक्सिमम यहीं गेटर देन 180 दिगरी को कंसिडर करें ध्यान देंगे बच्चे मिनमम यहां 135 दिगरी हो गया मेक्सिमम 225 दिगरी हो गया सबसे पहले मिनमम यानि लेज दन 180 दिगरी को कंसिडर करें यदि आप्शन में मिनमम नहीं रहे तो मेक्सिमम यहीं गेटर देन 180 दिगरी को कंसिडर करेंगे अब ट्रिकली कैसे बनाएंगे जल्दी बादी बनाना है जल्दी बादी बनाना है उसके लिए क्या करेंगे ध्यान देंगे हट्टी एच तथा 11 बाद 2 एम के बीच का अंतर निकालें हट्टी एच तथा 11 बाद 2 एम के बीच का अंतर निकालना है तो सवाल देखते हैं 10 बाद का तीस मिनट हुए है घंटा दस मिनट पीस 10 को पूट करना 30 एच में 11 बाद 2 एम में 30 पूट करना है तो 30 एच तीस तीन सो हो जाएगा 11 बाद 2 एम हो जाएगा 165 हो जाएगा तो अंतर लेना होता है 300 में 165 घड़ाएंगे 135 दिगरी होगा तो 10 बाद कर 30 मिनट पर घंटे था मिनट की सुयों की बीच का कौन होगा 135 दिगरी अब 5 बाद कर 30 मिनट पर घंटे था मिनट की सुयों की बीच का कौन क्या होगा 5 बाद कर 30 मिनट पर घंटे पाँच मिनट तीस 30 अच में पाँच को पुट कीजिए 11 वाट 2 या में 30 पुट कीजिए ध्यान देंगे मौकी की भी बना सकते हैं यदि परियास करते हैं पेन नहीं डालना परे तो नहीं डालना परेगा 30 पचे देर सो 30 अच हो गिया देर सो 11 वाट 2 या म हो गिया 165 अच देर सो में 165 घडाईए 15 डिगरी होगा तो बीना पेन डाले बना सकते हैं अंतर निकालना है 165 में डियर सो गटाईए 15 डिगरी 15 डिगरी हो गया यदि घरी में 8 बज क 30 मिनट हुए है घंटा मिनट सुयों की 20 का कौन 8 बज का 30 मिनट घंटा 8 मिनट 30 30 अच में घंटा पुट कीजिए 240 हो जाएगा 11 वाट 2 म में मिनट पुट कीजिए 165 हो जाएगा अंतर हो जाएगा कितना 240 में 165 घंटाईए 75 डिगरी इदि आप चाहते हैं बिना प्यंडाले बनाएं पुस्टन से ही कर लिजिए यहीं से कर लिजिए 8 को हम पुट करेंगे 30 ह में 240 हो जाएगा इसको 11 वाट 2 में पुट करेंगे 165 हो जाएगा तो अंतर कितना होगा बता सकते हैं 75 डिगरी पेन डाले का अफस्टा नहीं परेगा अब है 2 बज कर 50 मिनट हटी एच हो जाएगा आपको 60 11 वाट 2 म हो जाएगा 550 वाट 2 275 डिगरी 30 वाट 2 हो जाएगा 60 31 वाट 2 म हो जाएगा अंतर निकालना है 11 वाट 2 म हो जाएगा 275 38 हो गया 60 11 वाट 2 म हो जाएगा 275 275 में 60 घटाते हैं 215 हो जाता है जो की 180 डिगरी स्जादा है यानि मैक्सिमम निकल गया है बाबू क्या निकल गया मैक्सिमम लेना है मिनमम तो क्या करेंगे 360 में 215 घटा देना है 145 जिगरी होगा 145 जिगरी होगा अब 8 बज कर 45 मिनट पर कह रहा है 30 एच कितना होगा देख लेते हैं 240 हो जाएगा 11 बार 2 एम कितना हो जाएगा देख लेते हैं 247 हो जाएगा अंतर कितना हो जाएगा 244 में 240 घटा ये सारे साथ दिगरी हो जाएगा केबल सारे साथ दिगरी 27 नमबर देखते ही 10 बज कर 20 मिनट है तो ध्यान देंगे 30 एच कितना होगा 300 11 बार 2 एम कितना होगा 110 तो अंतर कितना होगा 300 में 110 घटाएगे 190 डिगरी फिर से मैक्सिमम निकल गया है लेना है मिनमम हमेशा मिनमम लेना पड़ता है 360 में 190 घटाएगे 170 डिगरी होगा हमेशा मिनमम लेना है हमेशा मिनमम लेना है option में मिनमम नहीं रहे तो मैक्सिमम लेना है ज्यान दिजिए 5 बज कर 15 मिट कर रहा है 30 अज कितना होगा डेर सो 11 बज टू एम कितना होगा 15 पुट करेंगी सारे ब्रासी तो अंतर कितना होगा देर सो में सारे ब्रासी घटाएंगे देर सो में सारे ब्रासी घटाएंगे तारे सारशा टिग्री होगा अब 29 नमबर देखिए 7 बज कर 20 मिनट पर घंटा 7 मिनट 20 30 अच हो जाएगा 210 11 बज टू एम हो जाएगा 110 अंतर हो जाएगा 210 में 110 घटाएंगे सो डिग्री अंतर हो जाएगा सो डिग्री अब पीस नमबर देखिएंगे 2 बज कर 40 मिनट पर घंटे था मिनट की सुयों की बीच बिरियत कौन बरा कौन निकालना है मैक्सिमम निकालना है 2 बज कर 40 मिनट पर मैक्सिमम निकालना 30 अच हो जाएगा कितना 60 11 बज 2 एम हो जाएगा 220 अंतर 220 में 60 घंटाईए 160 होगा जो की 180 से कम है यानि मिनमम निकल चुका है मैक्सिमम लेना है बिरियत कह रहा है बिरियत कह रहा है मैक्सिमम लेना है बबु मैक्सिमम लेना है 360 में 160 घंटाएंगे 200 डिगरी होगा किसना दीड़ी होगा 200 दीड़ी होगा ध्यान देंगे ज्यादा ज्यादा शेर कीजिए इस वीडियो को पर्ते की वीडियो को शेर कीजिए ताकि ज्यादा ज्यादा बच्चों को फाइदा जो है मिल सके आज इतना ही रहेगा फिर कल मिलते हैं धन्यवाद